देख रहे हैं आप मौझूदा वक्त में 4G नेटवर्क के मामले में जियो और एटेल टेलिकॉम प्रोवाइडर का दबदवा है इन दोनों कम्पनियों की तरफ से इस साल की शुरुवात में टैरिफ प्लान गी कीमत में इजाफा किया गया था साथ ही फिर से कीमत बढ़ाने का एलान कर चुकी हैं लेकिन जल्द ही जियो और एटेल की बातशाहत को जोड़दार जटका लगने जा रहा है क्योंकि सरकारी टेलिकॉम कंपनी भारत संचान निगम लिमिटेट बियस नल जल्द स्वदेशी 4G और 5G सर्विस लॉंच करने जा रही है सरकारी फर्म सी डॉट की एक अधिकारी की माने तो सी डॉट और टीसी एस मिलकर स्वदेशी 4G और 5G टेटवर्क टेकनोलोजी पर काम कर रहा है रिपोर्ट की बुतावे कि साल 15 अगस 2022 तक भी असनल 4G और 5G नेटवर्क की लॉंचिंग कर सकता है वर्जेंस इंडिया इवेंट में सेंटर फॉर डेवलमेंट ऑफ टेलीमेक्स सी डॉट के कारिकारी निदेशक राजकुमारुपाध्याय ने कहा कि कंसूर्टियम ने स्वदेशी रूप से लगवग 30 मिलियन अमेरिकी डॉलर की लागत से टेकनोलोजी अविक्सित की है कर्मचारी कारक्रम में यह भी कहा कि प्रधान मंति नरेंद्र मोधी चाहते हैं कि पंद्रा अगस्त तक फोर्जी सेवाएं शुरू कर दे संचार और सुचना प्रद्योगी की परिस्थाई समित ने श्रिपारिस की है और बियस नल को देश में निजी दूर संचार किया है लाल इस वीडियो में इतना ही आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं टेक की ऐसे ही ख़बरों के देखने के लिए संचार ने उसके पेज को फॉलो करिए शुक्रे